To LectureExpert YouTube channel. और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं class 10th के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन साइंस के चैप्टर नंबर 2 से। डिमांड रह रही थी बच्चों की कि जल्दी जल्दी क्वेश्चन भेजिए, तो सभी के क्वेश्चन मिलेंगे, ऐसा नहीं है कि किसी के नहीं मिलेंगे। तो जैसे जैसे मुझे टाइम लगेगा मैं फटाफट क्वेश्चन जो है आपके अपलोड करता रहूँगा। तो ये चैप्टर नंबर 2 से हैं साइंस के। तो ये क्वेश्चन कर लेने के बाद आपको और क्वेश्चन करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ये मेरी गारंटी है। तो आपका जो पहला क्वेश्चन है वो है why does distilled water not conduct electricity whereas rain water does. जो क्वेश्चन है वो दोनों लैंग्वेज में है, हिंदी में भी है, इंग्लिश में भी है। तो इंग्लिश वालों के लिए ये क्वेश्चन हुआ। अब हिंदी में जो है इसकी ट्रांसलेशन क्या है कि जो वर्षा का जल है वो विद्युत का चालन क्यों करता है, लेकिन जो नल का जल है वो विद्युत का चालन क्यों नहीं करता। फिर सेकंड क्वेश्चन है why should curd and sour substances not be kept in brass and copper vessels. पीतल एवं तांबे के बर्तनों में दही एवं खट्टे पदार्थ नहीं रखने चाहिए, इसके बारे में बताएँ। फिर क्वेश्चन है what is neutralisation reaction, give one example. उदासीनीकरण अभिक्रिया क्या होती है, उदाहरण दीजिए। फिर अगला क्वेश्चन है while diluting an acid why is it recommended that the acid should be added to water and not water to the acid. Hindi में कहें तो अम्ल को तनुकृत करते समय यह क्यों अनुशंसित करते हैं कि अम्ल को जल में मिलाना चाहिए, न कि जल को अम्ल में। फिर अगला क्वेश्चन है what happens when gypsum is heated to 373 K, give chemical equation for it. क्या होता है जब जिप्सम को 373 के पर गर्म किया जाता है, उदाहरण दीजिए और समीकरण भी बताएँ। अगला क्वेश्चन है what is acid rain, how does it affect aquatic life. अम्लीय वर्षा क्या है, ये कैसे जो है, अ, जलीय जीवों को अफेक्ट करती है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन है आपका। उसके बाद है what is chlor alkali process, explain with the help of chemical equation. Hindi में कहें तो क्लोर क्षार प्रक्रिया किसे कहते हैं, इसके लिए समीकरण भी दीजिए। अच्छा, जो छोटे क्वेश्चन है उसकी मैं एक सेपरेट वीडियो लेके आऊँगा, सारे के सारे चैप्टरों में से एक ही वीडियो में मैं आपको सारे छोटे क्वेश्चन करवा दूँगा 1 मार्क्स के। जैसा कि आप जानते हो कि ज़्यादा क्वेश्चन आपकी बार 1 मार्क्स के ही आएँगे। तो नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है what is chemical formula for baking soda, give chemical equation used in its preparation. Baking soda को किस प्रकार तैयार किया जाता है, इसके लिए समीकरण भी दीजिए और इसका फॉर्मूला भी बताएँ। इसी तरह से what is chemical formula for bleaching powder, give chemical equation used in its preparation. विरंजक चूर्ण को किस प्रकार तैयार किया जाता है और इसका फॉर्मूला बताएँ, समीकरण दीजिए। फिर अगला क्वेश्चन है what is chemical formula for washing soda, give chemical equation used in its preparation. धोने का सोडा किस प्रकार तैयार किया जाता है, इसके समीकरण दीजिए और इसका फॉर्मूला बताएँ। फिर अगला क्वेश्चन आता है plaster of Paris should be stored in a moisture proof container, explain why. Plaster of Paris को अर्धरोधी बर्तन में क्यों रखा जाना चाहिए, संक्षिप्त में बताएं। फिर अगला क्वेश्चन है, fresh milk has a pH of six, how do you think the pH will change as it turns into curd. ताज़ा दूध के पीएच का मान छः होता है, दही बन जाने पर इसके पीएच के मान में क्या परिवर्तन होगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, milkman adds a very small amount of baking soda to fresh milk. एक ग्वाला ताज़े दूध में थोड़ा बेकिंग सोडा मिलाता है। पहला part, why does the shift the pH of the fresh fresh milk from six to slightly alkaline. ताज़ा दूध के पीएच के मान को छः से बदलकर थोड़ा क्षारीय क्यों बना देता है। दूसरा पार्ट है इसका, why does this milk take a long time to set as curd. इस दूध को दही बनने में अधिक समय क्यों लगता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, give two important uses of washing soda and baking soda. धोने का सोडा और बेकिंग सोडा के दो दो उदाहरण दीजिए। तो ये सारे आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें और दोस्तों से शेयर करें अपने। तो इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching this video.